तो रहस्यमय तरीके से उसकी मृत्यु हो जाती है। ऐसे चीज़ इसके बाद है कि हमारे चौंसठ योगिनी मंदिर से ही हमारा भारत का जो पूर्व संसद भवन था वो इसी को देखकर बनाया गया था। तो गाइस पहुंच चुके हैं चौंसठ योगिनी मंदिर। ये है नीचे से आपके आने का रास्ता, इस पर तो नॉर्मल आ सकते हैं। यहाँ से शुरुआत होती है चढ़ाई की, और अगर आप बूढ़े या बच्चों के साथ आते हो तो कृपया ध्यान से चढ़ें सब लोग, क्योंकि काफ़ी खड़ी चढ़ाई है, लगभग 200 सीढ़ियाँ आपको चढ़नी पड़ेंगी। तो हम तो ऊपर से ही ऊपर आने में हमारी तो सांस फूल गई। हमारे तीनों पेशेंट हैं, ये बड़ा भाई हमारा पेशेंट, उनसे बड़े वाले पेशेंट, माता जी तो हैं ही उम्र के साथ पेशेंट। तो अब सीधा चढ़ते हैं ऊपर। भैया का आपको मैं दिखाता हूँ पावर कि भैया के पैर में भी लगी हुई है ट्रेन हादसे में, पर भैया आज ऊपर चढ़ेंगे। भैया का भोलेनाथ के प्रति भक्त है, भोलेनाथ सुनेंगे भैया, मांग लो आप सब, बोलो हर हर महादेव। चलो मर गए। ये देखो, हाँ ऊपर है
फोटो है, चल।
भयंकर वाली। ये देखो सामने मम्मी और भैया आ रहे हैं। चौसठ योगिनी मंदिर जो कि प्राचीन समय में तांत्रिक विद्यालय के नाम से विख्यात था, आज भी इस चौंसठ योगिनी मंदिर में अमावस्या और पूर्णिमा के दिन काफ़ी अघोरी और जो तांत्रिक सिद्धियां करते हैं ऐसे लोग आते हैं। उस जानकारी यहाँ पर दी गई है, आप लोग पढ़ लेना। जो इंग्लिश नॉलेजेबल हैं वो उनके लिए इंग्लिश में उपलब्ध है। ये मंदिर का प्रवेश द्वार है। हम यहाँ से जब मंदिर में प्रवेश करते हैं तो यहाँ से प्रारंभ हो जाता है मंदिर। इस मंदिर के ही डिज़ाइन से हमारा जो भारत का संसद भवन था पुराना वाला, वो लिया गया था। अब और ये चारों तरफ चौंसठ योगिनियों की मूर्ति थी और बीच में मुख्य बिंदु पर थे महादेव की मूर्ति स्थित है और माता पार्वती आपको दिखाते हैं। ये मुख्य में स्थित है माता पार्वती और महादेव, आपको दर्शन कराते हैं।
जय भोलेनाथ, जय
ये है भोलेनाथ और साथ में है माता पार्वती जी की मूर्ति। यहाँ से भोलेनाथ और माता पार्वती चौंसठ योगिनियाओं पर नज़र रखती हैं कि कोई भी कहीं चली ना जाए। और अगर इस मंदिर की आप कलाकृति देखोगे ना तो आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए कोई जॉइंट टाइप से नहीं है, ये तो चूने का इस्तेमाल किया गया है पुराने समय में शायद, पर उसके बाद भी इतनी टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट नहीं थी। उसके बाद ये मंदिर इतने भूकंप को झेल गया, जबकि पहाड़ पे स्थित है, जिसका रेक्टिकल्स का सबसे ज़्यादा माउंटेन्स पे होता है। और जैसे कि आप ये देखेंगे, ये देखिए इसमें गैस दे रखा है, और इतना शांति है ना इस मंदिर की। ये है चौंसठ योगिनियों के कमरे जिसमें शिवलिंग स्थापित है, देख सकते हैं आप। विशेषता ये थी कि इसमें आज भी अगर कोई व्यक्ति रात में रुक जाता है या शाम के छः बजे के बाद रुक जाता है तो रहस्यमय तरीके से उसकी मृत्यु हो जाती है। ऐसे चीज़ इसके बारे में मैं पुष्टि नहीं करता, मुझे नहीं पता है, पर नीचे जब गांव वालों से हमने पूछा तो ये चीज़ हमें पता लगी। और चौंसठों में ही महादेव की और योगिनियों की है।
स्थापित।
आखिर क्या आप लोग कमेंट करके बताइएगा, क्या ये सच है कि इस मंदिर को देखने के बाद आपको क्या लगता है कि जो भारतीय संसद भवन है वो इसी से डिज़ाइन चोरी किया गया है या नहीं? मेरी श्रद्धा यही कहती है कि हमारे चौंसठ योगिनी मंदिर से ही हमारा भारत का जो पूर्व संसद भवन था वो इसी को देखकर बनाया गया था। तो ये है मंदिर का बाहर से पूरा डिज़ाइन, आपको पूरा मैं दिखा देता हूँ। ओ जय महादेव, कंकड़ चुभ गए प्रभु। ये लोग वीडियो देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते प्रभु, इनसे बोलो सब्सक्राइब करें। गाइस अब यहाँ से मैं जाने वाला नहीं हूँ, मुझे माफ़ करना, यहीं तक आप लोग दर्शन कर लो। ये है मंदिर से थोड़ा सा आगे आने के बाद, ये मुझे नहीं पता चरण पादुका बनी हुई है, मेरे हिसाब से चौंसठ योगिनी मैया की चरण पादुका हैं। तो इन सब के आप भी दर्शन कर लीजिए। माते आशीर्वाद दो और अपने बेटे पर मेरा चैनल उठ जाए। माते मेरे ये सब्सक्राइबर्स ना शेयर नहीं करते हैं वीडियो। आपको लोकेशन देख लो गाइस आप एक बार कि ना बड़ा शांत लगता है, ये लगता है कि मेरे महादेव हमेशा सुंदर नज़ारों में ही मिलते हैं। ये है vlog को करते हैं यहीं पे ख़त्म और फिर मिलते हैं नेक्स्ट vlog में। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, मस्त रहिए, हैप्पी रहिए और अपने भाई को सपोर्ट करते रहिए। हर हर महादेव।